Kid's Corner, let's learn with fun.
बच्चों आज हम सीखेंगे आ से अनार से ज्ञा से ज्ञानी तक। तो चलिए शुरू करते हैं। बच्चों ये क्या है? ये है छोटा आ। छोटे आ से क्या होता है? छोटे आ से होता है अनार। और ये क्या है? ये है बड़ा आ। बड़े आ से होता है आम। बड़े आ से आम। बच्चों ये है छोटी ई। छोटी ई से होती है इमली। तो पढ़ें छोटी ई से इमली। और ये है बड़ी ई। बड़ी ई से होती है ईख। तो पढ़िए बड़ी ई से ईख। अगला अक्षर है छोटा ऊ। छोटे ऊ से होता है उल्लू। तो चलिए पढ़ते हैं छोटे ऊ से उल्लू। बच्चों ये है बड़ा ऊ। बड़े ऊ से होती है ऊन। तो पढ़िए बड़े ऊ से ऊन। अगला अक्षर हमारा है रिरा। रिरा से होता है ऋषि। तो पढ़ते हैं रिरा से ऋषि। अब इसके बाद कौन सा अक्षर आएगा बच्चों? इसके बाद आएगा छोटा ए। छोटे ए से होती है एड़ी। तो चलिए पढ़ते हैं छोटे ए से एड़ी। और ये है बड़ा ए। बड़े ए से होता है ऐनक। तो चलिए पढ़िए मेरे साथ, बड़े ए से ऐनक। अब आएगा छोटा ओ। छोटे ओ से होती है ओखली। तो पढ़िए छोटे ओ से ओखली। अगला अक्षर हमारा है बड़ा अ। बड़े अ से होती है औरत। तो पढ़ते हैं बड़े अ से औरत। ये कौन सा अक्षर है बच्चों? ये है छोटा अंग। छोटे अंग से अंगूर। तो चलिए पढ़ते हैं छोटे अंग से अंगूर। ये है बड़ा अंग, इससे कोई शब्द नहीं बनता, इसे कहते हैं बड़ा अंग खाली। ये है बच्चों का। का से होता है कबूतर। तो चलिए पढ़ते हैं का से कबूतर। हमारा अगला अक्षर है खा। खा से होता है खरगोश। तो चलिए पढ़ते हैं खा से खरगोश। ये गा। गा से होता है गमला। तो चलिए पढ़ते हैं गा से गमला। अगला अक्षर हमारा है घा। घा से होती है घड़ी। तो चलिए पढ़ते हैं घा से घड़ी। अड़ा से बच्चों कुछ नहीं होता तो इसे कहते हैं अड़ा खाली। इसके बाद आता है चा। चा से होता है चम्मच। तो चलिए पढ़ते हैं चा से चम्मच। अगला अक्षर हमारा है छा। छा से होता है छाता। तो चलिए पढ़ते हैं छा से छाता। ये कौन सा अक्षर है बच्चों? ये है जा। जा से होता है जहाज। तो चलिए पढ़ते हैं जा से जहाज। और बच्चों ये है झा। झा से होता है झंडा। तो चलिए पढ़ते हैं झा से झंडा। इसके बाद आता है उआ। उआ से कुछ नहीं आता है तो इसे कहते हैं उआ खाली। अगला अक्षर हमारा है बच्चों टा। टा से होता है टमाटर। तो चलिए पढ़ते हैं टा से टमाटर। इसके बाद आता है ठा। ठा से होता है ठटेरा। तो बच्चों पढ़ते हैं ठा से ठटेरा। इसके बाद बच्चों आता है डा। डा से होता है डमरू। तो चलिए पढ़ते हैं डा से डमरू। अगला अक्षर हमारा है ढा। ढा से होता है ढक्कन। तो चलिए पढ़ते हैं ढा से ढक्कन। इसके बाद आता है अड़ा। इससे कोई शब्द नहीं बनता है तो इसे कहते हैं अड़ा खाली।
अगला अक्षर है ता। ता से होता है तरबूज। तो चलिए पढ़ते हैं ता से तरबूज। ये कौन सा अक्षर है बच्चों? ये है था। था से होता है थर्मस। तो चलिए पढ़ते हैं था से थर्मस। ये कौन सा अक्षर है बच्चों? ये है दा। दा से होता है दवात। तो पढ़ते हैं दा से दवात। इसके बाद आएगा धा। धा से होता है धनुष। तो चलिए पढ़ते हैं धा से धनुष। ये कौन सा अक्षर है बच्चों? ये है ना। ना से होता है नल। तो चलिए पढ़ते हैं ना से नल। बच्चों ये है पा। पा से होता है पतंग। तो चलिए पढ़ते हैं पा से पतंग। इसके बाद आएगा फा। फा से होता है फल। तो पढ़ते हैं फा से फल। ये कौन सा अक्षर है बच्चों? ये है बा। बा से बत्तख। तो चलिए पढ़ते हैं बा से बत्तख। इसके बाद कौन सा अक्षर आएगा? इसके बाद आएगा भा। भा से होता है भालू। तो चलिए पढ़ते हैं भा से भालू। अब आएगा माँ। माँ से होती है मछली। तो चलिए पढ़ते हैं माँ से मछली। ये कौन सा अक्षर है बच्चों? ये है या। या से होता है यज्ञ। तो चलिए पढ़ते हैं या से यज्ञ। अब क्या आएगा? अब आएगा रा। रा से रथ। तो चलिए पढ़ते हैं रा से रथ। इसके बाद कौन सा अक्षर आएगा बच्चों? इसके बाद आएगा ला। ला से होता है लट्टू। तो चलिए पढ़ते हैं ला से लट्टू। ये कौन सा अक्षर है? ये है वा। वा से होता है वक। तो चलिए पढ़ते हैं वा से वक। ये कौन सा अक्षर है बच्चों? ये है शा। शा से होता है शलजम। तो चलिए पढ़ते हैं शा से शलजम। ये कौन सा अक्षर है बच्चों? ये है शा। शा से होता है षटकोण। तो चलिए पढ़ते हैं शा से षटकोण। ये कौन सा अक्षर है? ये है सा। सा से होता है सपेरा। तो चलिए पढ़ते हैं सा से सपेरा। इसके बाद आता है हा। हा से होता है हल। तो चलिए पढ़ते हैं हा से हल। ये कौन सा अक्षर है बच्चों? ये हैक्षा। शा से होता है क्षत्रिय। तो चलिए पढ़ते हैंक्षा से क्षत्रिय। ये कौन सा लफ्ज है बच्चों? ये होता है त्रा। त्रा से होता है त्रिशूल। तो चलिए पढ़ते हैं त्रा से त्रिशूल। अब आता है हमारी वर्णमाला का आखिरी अक्षर यानी ज्ञा। ज्ञा से होता है ज्ञानी। तो चलिए पढ़ते हैं ज्ञा से ज्ञानी।